ओम शांती साथ छे दो हजार चौबेस की साकार मुरली मीठे बच्चे तुम आपस में रोहानी भाई भाई हो तुमारा एक दो से अती प्यार होना चाहिए तुम प्रेम से भरपूर गंगा बनो कभी भी लड़ना जगड़ना नहीं प्रश्ण रोहानी बाप को कौन से बच्चे बहुत-बहुत प्यारे लगते हैं उत्तर पहला जो श्रीमत पर सारे विश्व का कल्यान कर रहे हैं दूसरा जो फूल बने हैं कभी भी किसी को काटा नहीं लगाते आपस में बहुत-बहुत प्यार से रहते हैं कभी रूसते नहीं, ऐसे बच्चे बाप को बहुत बहुत प्यारे लगते हैं, जो देह अभिमान में आकर आपस में लड़ते हैं, लून पानी होते हैं, वह बाप की इज़त गवाते हैं, वह बाप की निंदक कराने वाले निंदक हैं, ओम शान्ती जैसे रूहानी बच्चों को अब रूहानी बाप प्यारा लगता है, वैसे रूहानी बाप को रूहानी बच्चे भी प्यारे लगते हैं, क्योंकि श्रीमत पर सारे विश्व का कल्यान कर रहे हैं, कल्यान कारी सब प्यारे लगते हैं, तुम भी आपस में भाई भाई हो, तो जरूर एक-दो को प्यारे लगेंगे, बाहर वालों से इतना प्यार नहीं रहेगा, जितना बाप के बच्छों का आपस में होगा, तुम्हारा भी आपस में बहुत-बहुत प्यार होना चाहिए, अगर भाई-भाई यहां ही लड़ते जगड़ते हैं, या प्यार नहीं करते ह तो वह भाई नहीं ठहरे, तुम्हारा आपस में लव होना चाहिए, बाप कभी आतमाओं से लव है न, तो आतमाओं कभी आपस में बहुत लव होना चाहिए, सत्योग में सब आतमाएं एक-दो को प्यारी लगती हैं, क्योंकि शरीर का अभिमान तूट जाता है, तुम भाई भाई एक बाप की याद से सारे विश्यू का कल्यान करते हो, अपना भी कल्यान करते हो, तो भाईयों का भी कल्यान करना चाहिए, इसलिए बाप देह अभिमानी से, देही अभिमानी बना रहे हैं, वो लोक एक भाई, भाई तो आपस में धन के लिए हिस्से के लिए पड़ते हैं या लड़ने जगणने की बात नहीं हर एक को direct connection रखना पड़ता है यह है बेहद की बात योगबल से बाप से वर्शा लेना है लोग एक बाप से स्थूल वर्शा लेते हैं यह तो है रोहानी बाप से रोहानी बच्चों को रोहानी वर्शा हर एक को direct बाप से वर आप कहेंगे तुमने धन के हो क्या रोहानी भाई भाई को जगड़ना नहीं चाहिए अगर भाई भाई होकर आपस में लड़ते जगड़ते हैं प्यार नहीं तो जैसे रावण के बन जाते हैं वह सब आशुरी संतान ठहरे फिर दैवी संतान और आशुरी संतान में जैसे की फर्क नहीं रहता क्योंकि दे अभिमानी बन कर ही लड़ते हैं आत्मा आत्मा से लड़ती नहीं है इसलिए बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चे आपस में लून पानी नहीं होना होते हैं तब समझाया जाता है फिर बाप कहेंगे यह तो दे अभिमानी बच हमारे तो नहीं है क्योंकि आपस में लून पानी होकर रहते हैं तो में किस जन्म शीर खंड होकर रहते हूं इस समय देही अभिमानी बन रहना है अगर आपस में नहीं बनती है तो उस समय के लिए रावण संप्रदाय समझना चाहिए आपस में लून पानी होने से बाप की भारण करेंगे तब ही बाप साथ में ले जाएंगे फिर वही संसकार साथ में जाएंगे बाप को मालूम पड़ता है कि बच्चे देह अभिमान में आकर लून पानी हो रहते हैं वह इश्वर ये बच्चे कहला न सकें कितना अपने को घाट डालते हैं माया के वश हो जाते है आपस में लून पानी नमक पानी मत भेद हो जाते हैं यू तो सारी दुनिया की दुनिया ही लून पानी है लेकिन अगर इश्वरिय संतान भी लून पानी हो तो बाकी फर्क क्या रहा वह तो बाप की निंदा कराते हैं बाप की निंदा कराने वाले लून पानी होने वाले उनको नास्तिक क्या है नास्तिक भी कह सकते हैं आस्तिक होने वाले बच्चे कभी लड़ नहीं सकते तुम्हें आपस में लड़ना नहीं है प्रेम से रहना यहां ही सीखना है जो फिर किस जन्मा आपस में प्रेम रहेगा बाप के बच्चे कहला कर फिर भाई भाई नहीं बनते तो वह आसुरी संतान ठहरे बाप बच्चों को समझाने के लिए मुरली चलाते हैं लेकिन देह अभिमान के कारण उन्हों को यह भी मालूम नहीं पड़ता कि बाबा हमारे लिए कह रहे हैं माया बड़ी तीखी है जैसे चूहा काटता है जो मालूम ही नहीं पड़ता है माया भी बड़ी मीठी मीठी फूंक दे और काट लेती है पता भी नहीं पड़ता है आपस में रूसना आदी आसुरी संप्रदाय का काम है बहुत सेंटर्स में लून पानी होकर रहते हैं अभी कोई परफेक्ट तो बने नहीं है माया वार करती रहती है माया ऐसा माथा मोड लेती है जो पता नहीं पड़ता अपने दिल से पूछना है कि हमारा आपस में प्रेम है वा नहीं प्रेम के सागर के बच्चे हो तो प्रेम से भरपूर गंगा बनना चाहिए लड़ना जगड़ना उल्टा सुल्टा बोलना इससे ना बोलना अच्छा है Here no evil, see no evil अगर किसी में क्रोध का अंस्ष है तो वह लव नहीं रहता है इसलिए बाबा कहते हैं, रोज अपना पोता मिलने कालो आसुरी चलन सुधरती नहीं तो फिर नतीजा क्या निकलता है क्या पद पाएंगे बाब समझाते कोई सर्विस नहीं करेंगे तो फिर क्या हालत हो जाएगी पद कम हो जाएगा साक्षतकार तो सबको होना ही है तुमको भी अपनी पढ़ाई का साक्षतकार होता है साक्षतकार होने के बाद ही फिर तुम ट्रांसपर होते हो ट्रांसपर होकर तुम नई दुनिया में आ जाएंगे पिचाडी में सब साक्षतकार होगा कौन-कौन किस माक्स से पास हुआ है फिर रोएंगे, पीटेंगे, सजाएं भी खाएंगे, पच्छताएंगे बाबा का कहना नहीं माना बाबा ने तो बार बार समझाया है कोई आसुरी गुण नहीं होना चाहिए जिनमें दैवी गुण है उनको ऐसा आप समान बनाना चाहिए बाब को याद करना तो बहुत सहज है अल्फ और बे अल्फ माना बाब, बे माना बाद शाहिए तो बच्छों को नशा रहना चाहिए अगर आपस में लून पानी होंगे फिरीश और ये उलाद कैसे समझेंगे बाब समझेंगे या आसुरी उलाद है माया ने से नाक से पकड़ लिया है उनको पता भी नहीं पड़ता है सारी अवस्था डावा डोल पद कम हो पड़ता है तुम बच्छों को उन्हें प्रेम से सिखाने की कोशिश करनी चाहिए प्रेम की दृष्टी रहनी चाहिए बाब प्रेम का सागर है तो बच्छों को भी खीचते हैं न तो तुमको भी प्रेम का सागर बनना है बाब बच्छों को बहुत प्यार से समझाते हैं अच्छी मत देते हैं इश्वरी यह मत मिलने से तुम फूल बन जाते हो सब गुण तुमको देते हैं देवताओं में प्यार है न तो अवस्था तुम्हें यहां जमानी है इस समय तुमको नौलेज है फिर देवता बन गए तो नौलेज नहीं रहेगी वहाँ देवी प्यार ही रहता है तो बच्चों को अब देवी गुण भी धारन करने है अभी तुम पूझे बनने लिए पुरुशार्त कर रहे हो अभी संगम पर हो बाप भी भारत में आते हैं शिवजैन्ती मनाते हैं परन्तु वह कौन है कैसे कब आते क्या करते हैं यह नहीं जानते तुम बच्चे भी अभी नंबरवार पुरुशार्त अनुसार जानते हो जो नहीं जानते वह किसको समझा भी नहीं सकते फिर पद कम हो जाता है स्कूल में पढ़ने वालों में कोई की चलन खराब होती है तो कोई की सदयव अच्छी चलन रहती है कुरोई प्रेजन्ट रहे कोई अप्सेंट यहां प्रेजन्ट वह है जो सदयव बाप को याद करते है स्दर्शन चक्र फिर आते रहते है बाप कहते हैं उठते बैठते तुम अपने को स्दर्शन चक्र धारी समझो भूलते हो तो अप्सेंट हो जाते हो जब सदय प्रजंट होंगे तब ही उँच पद पाएंगे भूल जाएंगे तो कम पद पाएंगे बाब जानते हैं अभी टाइम पड़ा है उँच पद पाने वालों की बुद्धी में यह चक्र फिरता होगा कहा जाता है शिव बाबा की याद हो मुख में ज्ञान अमरित हो तब प्राण तन से निकले अगर कोई चीज से प्रीत होगी तो अंतकाल में वह याद आती रहेगी खाने का लोब होगा तो मरने के समय वह चीज ही याद आती रहेगी यह खाऊ फिर पद भ्रष्ट हो पड़ेगा बाब तो कहते हैं स्वदर्शन चक्रधारी होकर मरो और कुछ भी याद ना आए बिगर कोई सम्बंद जैसे आत्मा आई है वैसे जाना है लोब भी कम नहीं है लोब है तो पिछाडी समय वही याद आता रहेगा नहीं मिला तो उसी आश में मर जाएंगे इसलिए तुम बच्चों में लोब आदी भी नहीं होना चाहिए बाब समझाते तो बहुत है परन्तु समझने वाले कोई समझे बाब की याद को एकदम सीने से लगा दो बाबा ओहो बाबा बाबा मुक्स कहना भी नहीं है अज अपा जाप चलता रहे बाब की याद में करमाती तवस्था में यह शरीर छूटे तब उच पद पा सकते हो अच्छा मीठे मीठे सिकलदे बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रोहानी बाब की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाब दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते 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 धारणा के लिए मुख्य सार पहला प्रेम से भरपूर गंगा बनना है सब के प्रती प्रेम की दरश्टी रखनी है कभी भी मुख से उल्टे बोल नहीं बोलने है दूसरा किसी भी चीज में लोब नहीं रखना है सुदर्शन चक्रधारी होकर रहना है अब भ्यास करना है कि अंत समय कोई भी चीज याद ना आए वरदान पुरानी देह वद दुनिया की सर्व आकर्शनों से सहज और सदा दूर रहने वाले राज रिशी भग राज रिशी अर्थात एक तरफ सर्व प्राप्ति के अधिकार करनाशा और दूसरे तरफ बेहद के वैराग्य का अलोकिक नशा वरतमान समय इन दोनों अभ्यास को बढ़ाते चलो वैराग्य माना किनारा नहीं लेकिन सर्व प्राप्ति होते भी हद की आकर्शन मन बुद्धी को आकर्शन में नहीं लाए संकल पे मात्र भी अधिनता ना हो इसको कहते हैं राज रिशी अर्थात बेहद के वैरागी यह पुरानी देह वा देह की पुरानी दुनिया व्यक्त भाव वैभवों का भाव इन सब आकर्शनों से सदा और सहज दूर रहने वाले स्लोगन साइन्स के साधनों को यूज करो लेकिन अपने जीवन का आधार नहीं बनाओ मातेश्वरी जी के मधुर महावाक्य देखो मनश्य कहते हैं कौरवों और पांडवों की आपस में कुरुशेत्र में लड़ाई लगी है और फिर दिखलाते हैं पांडवों का साथी डारेक्शन देने वाला श्रीकृष्ण था तो जिस तरफ स्वयम प्रकरती पती हैं उसकी तो विजय जरूर होगी देखो सभी बाते मिला दी हैं अभी पहले तो इस बात को समझो कि प्रकरती पती तो परमात्मा है श्रीकृष्ण तो सत्यूक का पहला देवता है पांडवों का सार्थी तो परमात्मा था अब परमात्मा हम बच्चों को कभी हिंसा नहीं सिकला सकता है ना पांडवों ने हिंसक लड़ाई कर स्वाराज जिलिया यह δुनिया कर्मशेत्र हैं, जिसमें मनुष्य जैसा जैसा कर्म कर बीज बोता है वैसा अच्छा वा बुरा फल भोगता है जिस कर्मशेत्र पर पांडव अर्थात भारत माता शक्ति अवतार भी मौजूद है परमात्मा भारत खंड में ही आते हैं इसलिए भारत खंड को अविनाशी कहा जाता है परमात्मा का अवतरण खास भारत खंड में हुआ है क्योंकि अधर्म की बृद्धी भी भारत कंड से हुई है वहां ही परमात्मा ने योग बलद्वारा कौरव राज्य खत्म कर पांडवों का राज्य स्थापन किया तो परमात्मा ने एक आदी सनातन धर्म स्थापन किया परन्तु भारतवासी अपने महान पवित्र धर्म और स्रेश्ट कर्म को भूल अपने को हिंदू कहलाते विचारे अपने धर्म को ना जान औरों के धर्म में जुट गए तो यह बेहद का ग्यान बेहद का मालिक खुद ही बताता है यह तो अपने स्थर्म को भूल हद में फस गए हैं जिसको कहा जाता है अती धर्म गलानी क्योंकि यह सब प्रकरती के धर्म है पर अंतु पहले चाहिए स्वाधर्म तो हर एक का स्वाधर्म है कि मैं आत्मा शांत स्वरूब हूँ फिर अपनी प्रकरती का धर्म है देवता धर्म यह 33 करोड भारतवासी देवताएं हैं तभी तो परमात्मा कहते हैं अनेक देह के धर्मों का त्याक करो सर्वधर्मानी परितज्या इस हद के धर्मों में इतना अंदोलन हो गया है तो अब इन हद के धर्मों से निकल बेहद में जाना है उस बेहद के बाप सर्वशक्तिवान परमात्मा के साथ योग लगाना है तो सर्वशक्तिवान प्रकरती पती परमात्मा है ना ना कि कृष्री कृष्ण, तो कल पे पहले भी जिस तरफ साक्षात प्रकर्ती पती प्रमात्म थे, उनकी विजय गाई हुई है, अच्छा, ओम शान्ती में गहरे उतर जाओं, हुपल के ना पल भर बंद मेरे, इन लहरों को दामन में भर जाओं, में लहरों को दामन में भर जाओं, आप दिष्टियों ही दे ते रहो बाबा, कर दो कर दो कर दो